बेटी हमारी गूँगी बहरी थी, पैदाशी थी, उसकी सात साल की हो चुकी थी, बिल्कुल न सुनती न बोलती, इशारे से सब कुछ मांगती थी। तो हमने सब जगह दिखाया, सैफई में भी दिखाया, ग्वालियर में भी दिखाया, उसका कोई इलाज नहीं था। और लोग आप बताते कि कम से कम आठ नौ लाख रुपए का खर्चा आएगा तो उसका ऑपरेशन होगा कोकलियर, तो उससे बच्चे सुन बोलने लगती हैं। तो हमने कि हमारे पास तो पैसा है ही नहीं, हमारी स्थिति बहुत ख़राब है, गरीब आदमी है। तो संत रामपाल जी महाराज की दया से हमारा सरकारी कागज़ बन गए सरकारी हॉस्पिटल से, और वहाँ पे भी पैसे पैसा वगैरह मांग रहे थे रिश्वत, तो हमने कुछ नहीं दिया उनको। एक पंडित जी थे, वे कहते कि पंडित जी हैं, इनके पैर छू लो। हमने कि हम नहीं छुएँगे, अपने मन में सोचा हम तो।
नमस्कार।
जी नमस्कार सर जी।
क्या नाम है जी आपका?
Preeti rathor।
Preeti जी, कहाँ से आए आप?
हम Bhind MP, जिला Bhind से आए।
संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे?
संत रामपाल जी महाराज से जुड़ने से पहले हम काली की पूजा करते थे, शंकर जी पे जाते थे, माता पे भी जाते थे, और का नाम जी भगत लोग होते हैं उन पे भी जाते थे झाड़ फूँक के लिए कि जैसे बच्ची ठीक हो जाए। तो वहाँ से हमको कुछ भी लाभ नहीं हुआ, बहुत पैसा हमने खर्च किया, कुछ भी लाभ नहीं हुआ। हमारी आर्थिक स्थिति बहुत कमज़ोर थी।
बहन जी, जब आप सभी प्रकार की पूजाएँ कर रहे थे, उनसे आपको कोई लाभ नहीं मिला, तो फिर आप संत रामपाल जी महाराज जी की शरण में क्यों गए?
हाँ, तो संत रामपाल जी महाराज की शरण में हम इसलिए गए थे कि हम बहुत परेशान थे सर जी। हमको ये पूजा, शंकर जी की पूजा करते, माता की पूजा करते तो कोई लाभ नहीं मिला, बहुत साल हो गई। बच्ची भी हमारी का नाम है गूँगी बहरी थी, लड़का को भी जी बाथरूम की रास्ता में प्रॉब्लम थी, तो कुछ भी लाभ नहीं हुआ, हम लुट पिट गए बिल्कुल करके। तब बिल्कुल हम का नाम है बिल्कुल ही बहुत ही ज़्यादा परेशान थे सर जी।
तो आपकी जो ये परेशानियाँ थी, आपके जीवन में जो इतने सारे दुख थे, तो आपके इन दुखों का निवारण कैसे हुआ?
इन दुखों को निवारण ऐसे हुआ सर जी कि संत रामपाल जी महाराज के शिष्य मिले थे एक, तो उनने बोला था कि ऐसे ऐसे आप हरियाणा में एक सत्संग होता है, तीन दिन चलता है, चार दिन रुकना पड़ता है, तो आप वहाँ चली जाओ, आपकी बच्ची भी ठीक हो जाएगी, वहाँ से नाम दीक्षा आप ले ले। तो हमने उनके कहे से हमने रात में बैग लगा लिया और उनके माता पिता सुबह गए थे तो हम उनके साथ चले गए आश्रम बरमाला संत रामपाल जी महाराज के यहाँ।
तो बहन जी, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आप इतने ज़्यादा परेशान थे, तो क्या संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको कोई लाभ भी हुआ?
हाँ सर जी, हमको बहुत लाभ हुए, क्योंकि बेटी हमारी गूँगी बहरी थी, पैदाशी थी, उसकी सात साल की हो चुकी थी, बिल्कुल न सुनती न बोलती, इशारे से सब कुछ मांगती थी। तो हमने सब जगह दिखाया, सैफई में भी दिखाया, ग्वालियर में भी दिखाया, उसका कोई इलाज नहीं था। और लोग आप बताते कि कम से कम आठ नौ लाख रुपए का खर्चा आएगा तो उसका ऑपरेशन होगा कोकलियर तो उससे बच्चे सुन बोलने लगती हैं। तो हमने कि हमारे पास तो पैसा है ही नहीं, हमारी स्थिति बहुत ख़राब है, गरीब आदमी है। तो संत रामपाल जी महाराज की दया से हमारा सरकारी कागज़ बन गए सरकारी हॉस्पिटल से और वहाँ पे भी पैसे पैसा वगैरह मांग रहे थे रिश्वत तो हमने कुछ नहीं दिया उनको। एक पंडित जी थे, वे कहते कि पंडित जी हैं, इनके पैर छू लो, हमने कि हम नहीं छुएँगे, अपने मन में सोचा, हम तो संत रामपाल जी महाराज के भक्त हैं, हमारा काम होए होए या ना होए, हम तो अपनी परमात्मा जो कहेंगे हम वही करेंगे संत रामपाल जी महाराज। तो हमने उनके ना तो पैर छुए, ना उनको रिश्वत दी एक पैसा भी। और हमारे एक का, एक साल कागज़ रुके रहे सर जी, वहाँ से Bhind से कागज़ रुके रुके आए हमारे सिटी सेंटर में ग्वालियर। तो हम यहाँ पे भी बहुत परेशान भाई, अपने भैया को लेके जाते, अपने पति को लेके जाते तो वो कतई सुनवाई नहीं करते थे। कहते थे आपकी बेटी सात साल की होगी, अब आपको ये लाभ नहीं मिल पाएगा, ये लाभ नहीं मिल पाएगा। तो हमने कही सर जी कैसे हमने कि हम तो गरीब आदमी हमारे पास वो, वो पैसे के लिए फिर रहे थे कि कुछ पैसे दे देंगे दस पाँच हज़ार रुपये। हमने कि हम बिल्कुल नहीं देंगे, हम संत रामपाल जी महाराज के शिष्य हैं और हम रिश्वत देते हैं और ना लेते हैं। तो हमने एक पैसा भी नहीं दिया, लेकिन हमने लगा लगा के चक्कर हमने हारी नहीं मानी, यानी परमात्मा दया करेंगे संत रामपाल जी महाराज। हमने चक्कर लगा लगा के वो कागज़ हमारे तैयार हो गए। तो सर जी पहले हम बहुत फिर चुके थे, जब काली की पूजा करते थे तो हमको कोई लाभ नहीं हुआ, ना तो किसी कोई हमारी मदद करता था, ना किसी ने हमें को पैसा वगैरह कुछ भी इलाज के लिए नहीं दिया। हमें इतने परेशान थे बहुत ज़्यादा, लेकिन संत रामपाल जी महाराज की शरण में जाए कि हमको बहुत बड़े बड़े लाभ हुए। बेटी हमारी गूंगी बहरी थी, उसका साढ़े छः लाख रुपए मंजूर हुए और हमको भोपाल ट्रांसफ़र किया, वो बच्ची को ऑपरेशन हुआ। आज बच्ची बिल्कुल ठीक है, सुनती है, बोलती है और का नाम है बिल्कुल ठीक है, सत साहिब करती है, मम्मी पापा सब कुछ बोलती है अब वो बच्ची।
और क्या लाभ हुए?
हाँ और सर जी बच्चा भी हमारा पैदाश से ही बाथरूम के रास्ता में उसके में दिक्कत थी, बाथरूम नहीं कर पाता, बाथरूम करता पीछे जाती थी। तो का नाम हमने तीन ऑपरेशन कराए ले पहले, तो बच्चे को दो ऑपरेशन सक्सेस नहीं हुए, एक ऑपरेशन सिर्फ डॉक्टर ने नली बना दी तो एक सक्सेस हुआ था। तब पहले हम जुड़े नहीं थे, काली की पूजा करते थे, हमने बहुत परेशान भाई पहलू लड़का को धरे धरे, लेकिन संत रामपाल जी महाराज से जुड़े तब से हमको बहुत लाभ, बच्चा भी हमारा अब ठीक है। मालिक ने कहा था बेटा भक्ति करो संत रामपाल जी महाराज ने और सब कुछ ठीक हो जाए। आज हम बिल्कुल ठीक हैं सब कुछ। बीड़ी पीते भगत जी तो जालंग से भी बिंडन धर के ले गए, माचिस दो मैंने के रास्ता में मिली कि ना मिली, और लेकिन बालंग से जो जैलंग से भगत जी ने हमारे बिंडल और माचिस दिल्ली के स्टेशन में टोर के फेंक दे। ता दिन का आज का दिन है संत रामपाल जी महाराज के शरण में, ताना से भगत जी कोई नशा नहीं करते। एक बार की बात है, जैसे हमारे पास फ्रिज नहीं था तो बच्चे रोते ठंडे पानी के लिए, तो हमने कहा यार किसी का फ्रिज हमने की पुराना ही भी ले लें, दो चार हज़ार रुपये का मिल जाएगा, तो कहीं भी नहीं मिला भगत सर जी हमको। हम दो दो तीन साल हो गए हमें फिरते फिरते, लेकिन हमने हम, हम, हमारे पास दो दस हज़ार रुपये रखे थे। तहीं भगत हमारे पति ने कही कि ये रखा है और दो चार हज़ार रुपये और ले लें किसी से तो फ्रिज आ जाएगा, तो हमारी किस्त आएगी बाकी जो बच्चे की जी एल आई सी वाली डली है बीमा की।
तो हमने के भी इनसे कही भाई साहब से, हमने कि भाई साहब अभी किस्त मत ले, अभी हमें फ्रिज लेना है बच्चे के लिए, आप किस्त बाद में ले लें। मैंने कहा नहीं फ्रिज आप उधार उठा लेना और हमारी किस्त हमें दे दो। तो हमने को उनको छः हज़ार के आठ हज़ार रुपये हमने उनको दे दिए, हमारे पास दो हज़ार बचे सिर्फ। तो हम बहुत रोए, हमने कि अब हमारा फ्रिज नहीं लेवेगा, हमारे पास पैसे ही नहीं है। हाँ तो फिर हम शाम के गए, हम एटीएम लेके, हमारे एटीएम में कुछ नहीं था सर जी, सिलेंडर के पैसे होंगे सब्सिडी कम से कम दो ढाई हज़ार रुपये बस। तो हमने कि दो हज़ार निकाले और किसी से थोड़े थोड़े करके तो हमने कि फ्रिज ले लेंगे। लेकिन वहाँ गए थे सर जी, तो हमारे वहाँ में बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज की दया से वहाँ में एक लाख दो हज़ार रुपये हमें अकाउंट में मिले। मालिक ने इतनी दया हम पे करी संत रामपाल जी महाराज ने।
और कोई लाभ?
कम से कम साढ़े सत्रह हज़ार रुपये का फ्रिज उठाया, काम पुराना भी नहीं ले पा रहे थे संत रामपाल जी महाराज की दया से। हाँ हमारे पास कुछ नहीं था, मालिक की दया से, संत रामपाल जी महाराज की दया से सब कुछ है। हमें थोड़े थोड़े से मालिक की दया से सब कुछ है हम पे, बिल्कुल परेशान नहीं है। खाते में दो हज़ार चार हज़ार आते ही रहते हैं। और भगत जी को शुगर हो गई थी, छः सौ शुगर पहुँची, इतने कमज़ोर रह गए थे बहुत ज़्यादा, लेकिन मालिक की संत रामपाल जी महाराज की दया से भगत जी भी ठीक हैं। एक लाभ और हुआ, अगली साल की बात है दो हज़ार बीस की, बच्चा हमारा सेवेंथ में था, तो ये लॉकडाउन हो गया था, तो ऑनलाइन क्लासें चल रही थी, तो हमारे पास फ़ोन नहीं था बच्चे के लिए पढ़ने के लिए, इतनी आर्थिक स्थिति हमारी कमज़ोर थी। तो बच्चा रोता था कि मम्मी फ़ोन दिला दो, पापा फ़ोन दिला दो, तो हमारे पास फ़ोन नहीं थे। लेकिन संत रामपाल जी महाराज की दया से, ऑटोमेटिक ही परमात्मा की दया से, का नाम है उसके लिए काम पुराने फ़ोन के लिए फिर रहे थे, मालिक ने चौदह हज़ार रुपये का नया फ़ोन दिलाया संत रामपाल जी महाराज की दया से।
बहन जी, जैसा कि आपने बताया कि संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने मात्र से आपको इतने सारे लाभ हुए, तो जो लोग आज भी आपकी तरह परेशान हैं उन लोगों को आप क्या कहना चाहेंगे?
उन लोगों को कहना चाहेंगे सर जी कि सबसे हमारा हाथ जोड़ के निवेदन है, भाई बहनों से, सबसे, माता पिता से, पाँच सौ से ज़्यादा संत रामपाल जी महाराज के आश्रम है पूरे विश्व में, तो वहाँ से जो नज़दीक आपको पड़े वहाँ से कांटेक्ट करें, आपको संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेके अपना कल्याण कराएं, सत्य भक्ति लेके आप भक्ति करें संत रामपाल जी महाराज की।
आप भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
भगत समाज को सर जी यही संदेश देना चाहते हैं कि जी आन आन उपासना कर रहे हैं बहन भाइयों माता पिता सब, वो अपनी वो सद का नाम है भक्ति छोड़ के काली की पूजा और ये संत रामपाल जी महाराज की भक्ति लेके आ, आप अपना सब कल्याण कराएं सत्य भक्ति करके।
जो व्यक्ति संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेना चाहते हैं वो नाम दीक्षा कैसे ले पाएंगे?
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेना चाहते हैं, फेसबुक और जे का नाम है बड़े बड़े मोबाइल पे सर्च करके संत रामपाल जी महाराज का सत्संग सुन सकते हैं और नीचे उसके उनके नंबर आते हैं, उनसे कांटेक्ट करके और जहाँ भी नज़दीक नाम दे आश्रम हुए परमात्मा का संत रामपाल जी महाराज का, वहाँ कांटेक्ट करके और सत्य भक्ति लेके अपनी भक्ति कराएं, अपना कल्याण कराएं।
जी बहुत बहुत धन्यवाद।
सत साहिब।